स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज हम देखेंगे class twelfth politicalscience subject की जो 2nd book है उसका फर्स्ट टर्म के लिए चैप्टर फर्स्ट, जिसका नाम है राष्ट्र निर्माण। तो इस चैप्टर से संबंधित बच्चों most important mcq question answer करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो अराउंड आपकी 15 मिनट की बनेगी, ज़्यादा नहीं, अ, 25 क्वेश्चन लिए हैं मैंने, ठीक है, और 15 मिनट में ख़त्म हो जाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी। तो देखिए, जो हमारे Telegram Group है, Instagram अकाउंट है, Twitter हैंडल है या Facebook पेज का लिंक जो है बच्चों वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नीचे वीडियो के टाइटल पे क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, वहाँ से जाके आप हमें सोशल मीडिया के इन अकाउंट से फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला प्रश्न, 14-15 अगस्त की मध्य रात्रि को नेहरू जी के द्वारा जो दिया गया भाषण था उसका क्या नाम था? आपके ऑप्शन है भाग्यवधु से चिर प्रतिरक्ष भेंट, ट्रस्ट विद डेस्टिनी, आज़ादी के लिए घोषणा, ए और बी दोनों। तो देखिए, एक तो ये भी था भाग्यवधु से चिर प्रतिरक्ष भेंट और ट्रस्ट विद डेस्टिनी, ये दोनों ही हैं। तो इस संदर्भ में जो ऑप्शन फोर्थ है ए और बी दोनों, ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, भारत की आज़ादी के समय किन दो बातों पर आम सहमति बनी थी? पहला, शासन के लोकतांत्रिक सरकार के द्वारा चलाया जाएगा, सरकार सभी के भले के लिए काम करेगी, इनमें से कोई नहीं, या फिर ए और बी दोनों। तो ये दोनों ही कथन सही है, ठीक है। तो ऑप्शन फोर्थ जो होगा हमारा ए और बी दोनों, ये वाला सही है, ठीक है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर थर्ड, अमृता प्रीतम कौन थी? ये प्रश्न बच्चों कई बार पूछा जाता है कि अमृता प्रीतम कौन थी। कांग्रेस के अध्यक्ष थे, द्विराष्ट्रीय सिद्धांत के प्रतिपादक थे, पंजाबी भाषा की कवयित्री थी, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ें आपकी कवर होती हैं, एक तो ये कि अमृता प्रीतम जो है वो एक कवयित्री थी। अब ये पूछा जाए किस भाषा की, तो आप बता देंगे पंजाबी भाषा की, ठीक है। तो अमृता प्रीतम कौन थी? पंजाबी भाषा की कवयित्री। तो ऑप्शन थर्ड सही है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, भारत की आज़ादी के समय, भारत की आज़ादी के समय मुख्य चुनौतियां क्या थीं? एकता के सूत्र में बांधना, लोकतंत्र को स्थापित करना, समूचे समाज का विकास करना, या फिर सभी। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी, यानी कि ये तीनों ही चुनौतियां भारत की आज़ादी के समय मुख्य चुनौतियां बनी हुई थीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव, द्विराष्ट्रीय सिद्धांत जो है इसे किसने दिया था? मुस्लिम लीग ने, कांग्रेस के द्वारा, भारतीय जनसंघ के द्वारा, या फिर अंग्रेजों के द्वारा। तो द्विराष्ट्रीय सिद्धांत जो है ये मुस्लिम लीग के द्वारा दिया गया था, ठीक है, मुस्लिम लीग के द्वारा दिया गया था। अगला, द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का आखिर इस मतलब द्विराष्ट्रीय सिद्धांत है, इसका मतलब क्या है? भारत से रियासतों को अलग रखा जाएगा। भारत दो कौमों का देश है, हिंदू और मुस्लिम। वर्तमान भारत में कई देश बसते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। द्विराष्ट्र यानी कि दो कौमों का देश, तो भारत जो है वो दो कौमों का देश है, हिंदू और मुस्लिम, जो कि मुस्लिम लीग के द्वारा ऐसा इस सिद्धांत को प्रतिपादित करके यानी कि लागू करके बताया गया था। ठीक है, अगला, द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का विरोध जो है ये किसके द्वारा किया गया था? तो सिंपल सी बात है कि मुस्लिम लीग ने दिया तो मुस्लिम लीग के द्वारा तो इसका विरोध किया नहीं गया होगा। भारतीय जनसंघ, कांग्रेस या फिर अंग्रेज। अंग्रेज तो चले गए थे, तो अब बच गए भारतीय जनसंघ और कांग्रेस। तो ऑप्शन थर्ड जो है कांग्रेस के द्वारा द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का विरोध किया गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? सीमांत गांधी के नाम से किसको जाना जाता है? महात्मा गांधी को, जवाहरलाल नेहरू को, मुस्लिम लीग के नेताओं को या फिर खान अब्दुल गफ्फार खान को? तो सीमांत गांधी के नाम से ऑप्शन फोर्थ जो है खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन नंबर नाइन, किस गांधीवादी नेता की जो मृत्यु थी वो भूख हड़ताल के दौरान हुई थी? आपके ऑप्शन है पोटी श्री रामुलु, महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो गांधीवादी नेता जिसकी मृत्यु भूख हड़ताल के दौरान हुई थी उसका नाम था पोटी श्री रामुलु। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट सही है। Question number second, Mahatma Gandhi की जो हत्या थी वो कब की गई थी और किसके द्वारा की गई थी? महात्मा गांधी की हत्या कब और किसने की? 30 दिसंबर 1948 नाथूराम गोडसे। देखिए ये तो ठीक है कि नाथूराम गोडसे के द्वारा की गई, अब हमें डेट देखनी है कौन सी सही है, 30 जनवरी 1948, 30 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या इनमें से कोई नहीं। तो नाम तो नाथूराम गोडसे है, लेकिन डेट अगर डेट की हम बात करें तो डेट है 30 जनवरी 1948। 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे के द्वारा महात्मा गांधी की दफ्तर के बाहर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। ठीक है, अगला देखिए, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन क्या है? इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन क्या है? द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का विरोध, भारतीय रजवाड़ों का भारत में विलय सहमति हस्ताक्षर पत्र, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या है? इसका जो सही आंसर है वो है भारतीय रजवाड़ों का भारत में विलय सहमति हस्ताक्षर पत्र। ठीक है, जो भी रजवाड़े थे वो भारत में जब विलय होते थे तो उन्हें इस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पत्र पे हस्ताक्षर करने होते थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारतीय विभाजन के क्या परिणाम निकले? आपके ऑप्शन है लगभग 80 लाख लोगों को अपना घर छोड़कर जाना पड़ा, महिलाओं के साथ अत्याचार जैसे कि ज़बरदस्ती शादियां, धर्म परिवर्तन, बलात्कार इत्यादि, सांप्रदायिक दंगे हुए थे और उपरोक्त सभी। तो भारतीय विभाजन के उपरोक्त सभी परिणाम निकले थे। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि मुस्लिम लीग इसका गठन कब हुआ था? आपके ऑप्शन है नाइनटीन ज़ीरो मतलब उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ आठ। तो मुस्लिम लीग का गठन 1906 में हुआ था। कब हुआ था? 1906 में, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, भारत का विभाजन किस आधार पर हुआ था? भारत का विभाजन किस आधार पर हुआ था? जाति के आधार पे, धर्म के आधार पे, रंग रूप के आधार पे या फिर भाषा के आधार पे। तो भारत का विभाजन, भारत हिंदुस्तान, देखिए दो राष्ट्रीय सिद्धांत किस लिए दिया गया था? भारत दो कौमों का देश है, एक है हिंदू एक है मुस्लिम। तो भारत का विभाजन भी जो था वो धर्म के आधार पे हुआ था। हिंदुओं के लिए हिंदुस्तान यानी कि भारत और मुस्लिमों के लिए पाकिस्तान, ठीक है। तो भारत का विभाजन जो है वो धर्म के आधार पे हुआ था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किन शहरों में सांप्रदायिक हिंसा जो थी वो अधिक हुई थी? यानी कि विभाजन के दौरान ऐसे कौन से वे शहर थे जहाँ पर सांप्रदायिक हिंसा काफ़ी अधिक बढ़ी हुई थी? लाहौर, अमृतसर, पंजाब, पंजाब, बंगाल, कश्मीर, लाहौर, कोलकाता, अमृतसर, उत्तर प्रदेश, अमृतसर या फिर सूरत। तो देखिए पाकिस्तान और भारत का जो बॉर्डर है इसके बीच में लाहौर, कोलकाता और अमृतसर, ये देखेंगे तो बहुत पास में पड़ते हैं। एक लाहौर है और एक अमृतसर, ये काफ़ी पास में पड़ जाते हैं और कोलकाता इधर बंगाल की साइड पड़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हिंसा थी वो काफ़ी अधिक हुई थी, ठीक है। तो किन शहरों में सबसे अधिक सांप्रदायिक हिंसा हुई थी? लाहौर, कोलकाता और अमृतसर। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कहाँ के नवाब विधानसभा में शामिल नहीं होना चाहते थे? विधान नहीं, सॉरी संविधान है। कहाँ के नवाब जो थे वो संविधान सभा में शामिल नहीं होना चाहते थे? मणिपुर, भोपाल, त्रावणकोर या फिर हैदराबाद। तो इसका सही आंसर है हैदराबाद के जो नवाब थे, ठीक है, ये जो संविधान सभा थी इसमें शामिल नहीं होना चाहते थे। इसका आंसर बच्चों ये फोर्थ हैदराबाद नहीं होगा, बल्कि इसका आंसर होगा भोपाल, ठीक है। कहाँ के नवाब शामिल नहीं होना चाहते थे? भोपाल के, ठीक है, क्योंकि हैदराबाद के शासक को तो निजाम कहा जाता था, ठीक है। तो नवाब कहाँ के थे? भोपाल के। आई होप आप समझ गए होंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब देखिए अगला प्रश्न बहुत ही ईजी सा है, आंसर मैंने आपको भी बता ही दिया है कि किस राज्य के शासक को निजाम कहा जाता था। ऐसे कौन सा राज्य था जिसके शासक को निजाम कहते थे? तो इसका आंसर है हैदराबाद, ठीक है, क्योंकि इसका आंसर मैंने अभी आपको बता ही दिया था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन है कि सबसे पहले कहाँ के राजा ने अपने राज्य को आज़ाद रखने का फैसला किया था? हैदराबाद के, त्रावणकोर के, मद्रास के या फिर मणिपुर के। तो इसका सही आंसर है त्रावणकोर के राजा ने अपने जो राज्य है उसे आज़ाद रखने का फैसला किया था, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, भारत में रजवाड़ों की जो संख्या थी वो कितनी थी? पाँच सौ पचहत्तर, पाँच छः सौ छिहत्तर, पाँच सौ पैंसठ या फिर पाँच सौ पचास। तो भारत में जो रजवाड़े थे इनकी संख्या थी पाँच सौ पैंसठ, ठीक है, ऑप्शन थर्ड। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत का वह पहला भाग जहां पर सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार उपयोग करके 1948 में जो चुनाव हुए थे वो ऐसा कौन सा राज्य था? ठीक है, तो हमें ये बताना है। तो आपके सामने ऑप्शन है पंजाब, बंगाल, हैदराबाद या फिर या फिर कि मणिपुर। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर है मणिपुर। ठीक है, मणिपुर ही भारत का वह पहला भाग था जहां पर सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार उपयोग करके चुनाव हुए थे 1948 में। अगला क्वेश्चन नंबर 21, रजाकार कौन थे? राजा के सैनिक, पुलिसकर्मी, निजाम का अर्धसैनिक बल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो बनेगा वो होगा निजाम का अर्धसैनिक बल। रजाकार कौन थे? निजाम। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 22, मणिपुर के शासक कौन थे? निजाम, बोधिचंद्र, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो निजाम कहाँ के थे? हैदराबाद के। अब बच गए बोधिचंद्र। तो बोधचंद्र जो थे मणिपुर के शासक थे। मणिपुर के शासक कौन थे? बोधचंद्र। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 23 है कि किस प्रांत के तेलुगु भाषी इलाकों को अलग करके आंध्र प्रदेश बनाने की मांग जो थी वो की गई थी। आपके ऑप्शन है कर्नाटक, तमिलनाडु, मद्रास या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बच्चों ऑप्शन थर्ड, मद्रास। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 24 है कि किस अधिवेशन में, किस अधिवेशन के बाद यह निर्णय लिया गया कि भारत के राज्य, राज्यों का जो पुनर्गठन है वो भाषा के आधार पर होगा। लखनऊ अधिवेशन, पंजाब अधिवेशन, मणिपुर अधिवेशन या फिर नागपुर अधिवेशन। तो ये हुआ था नागपुर अधिवेशन में। नागपुर अधिवेशन में ये कहा गया था कि भारत का जो राज्यों का पुनर्गठन है वो भाषा के आधार पर किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 है ना, कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन 1920, 1919, 25 या फिर 26। तो कांग्रेस का जो नागपुर अधिवेशन है ये 1920 में हुआ था। कब हुआ था? 1920 में। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर है 26, सॉरी हाँ क्वेश्चन नंबर है 26, राज्य पुनर्गठन आयोग इसकी स्थापना कब हुई थी? राज्य पुनर्गठन जो आयोग है इसकी स्थापना कब हुई थी? आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ चौवन, तिरपन, पचपन या फिर सैंतालीस। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है?
इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो था ये पारित कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन, चौवन, छप्पन या फिर सैंतालीस। तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो है ये उन्नीस सौ छप्पन में पास हुआ था, ठीक है, यानी कि पारित हुआ था। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम ये दोनों राज्य कब बने थे? आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ साठ। तो अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम जो थे ये उन्नीस सौ साठ में राज्य बने थे। स्वतंत्र राज्य कब बने थे? उन्नीस सौ साठ में, ठीक है। आगे देखिए, इसका जो आंसर है बच्चों उन्नीस सौ साठ नहीं होगा, क्योंकि अभी अभी मेरे को याद आया कि इसका जो आंसर है उन्नीस सौ साठ नहीं बल्कि ऑप्शन फोर्थ जो है नाइनटीन एट्टी सेवन ये होगा। अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम जो थे वो नाइनटीन एटीन सेवन में राज्य बने थे, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, महाराष्ट्र और जो गुजरात थे, महाराष्ट्र और गुजरात ये कब राज्य बने थे? ठीक है, आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ पचास, छियासठ, साठ या फिर इकहत्तर। तो महाराष्ट्र और गुजरात जो थे ये उन्नीस सौ साठ में थे। ये करेक्ट है कि उन्नीस सौ साठ में ये दोनों राज्य बने थे। आगे है सबसे आखिरी प्रश्न है कि झारखंड, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड ये तीनों जो थे वो कब राज्य बने थे? ठीक है, आपके ऑप्शन है उन्नीस सौ पचास, साठ, सत्तर या फिर दो हज़ार। तो झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड ये दोनों, ये तीनों ही दो हज़ार में राज्य बने थे, सन दो हज़ार में, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों हमारी आज की ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको इस चैप्टर से संबंधित most important MCQ question answer समझ में आ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।